नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। बहुत बड़ी खबर, UPTET का पेपर लीक होने के बाद सबसे बड़ी खबर और सबसे पहली जो कार्रवाई हुई है वो PNP सचिव पर ही हुआ है। PNP सचिव को SUSPEND कर दिया गया। तो फटाफट खबर पढ़ लेते हैं। तो उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा UPTET पेपर लीक प्रकरण की गाज सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी मतलब PNP सचिव संजय कुमार उपाध्याय पर गिरी है। शासन ने उन्हें निलंबित कर दिया है, SUSPEND हो चुके हैं PNP सचिव। निलंबन अवधि में वह बेसिक शिक्षा निदेशक कार्यालय लखनऊ से संबंध रहेंगे। 28 नवंबर को पेपर लीक होते ही सीएम योगी ने इस मामले में कड़ी कार्रवाई के निर्देश दिए थे। यूपी सरकार एक महीने के अंदर ही UPTET कराने की आयोजन जो है वो तैयारी में लगी हुई। तो बहुत बड़ी खबर है कि जो पहली गाज है वो PNP सचिव पर ही गिरी है और उन्हें SUSPEND कर दिया गया है। तो आपके संजय कुमार उपाध्याय जी SUSPEND हो चुके हैं और अब अपने सचिव जो आएंगे वो अगली भर्ती कह लीजिए या फिर अगला UPTET वो ही कराने वाले हैं। आगे देख लेते हैं। तो सचिव परीक्षा नियामक को शुचितापूर्ण, नकल विहीन और शांतिपूर्ण ढंग से UPTET ना कराए जाने का प्रथम दृष्टता दोषी पाया गया है। मतलब जो पहला दोषी माना गया है UPTET पेपर लीक होने के लिए वो सचिव को ही माना गया है। उनको SUSPEND करने के लिए जो बातें कही गई हैं वो कहा गया है कि वो शुचितापूर्ण, नकल विहीन और शांतिपूर्ण से UPTET नहीं करा पाए, वो इसको कराने में सक्षम नहीं थे, इसीलिए उनको SUSPEND किया गया है। बहुत बड़ी खबर है। इससे सिर्फ एक चीज़ दिखती है कि सरकार मोड में है काम करने के, इसी मोड से रहे। चुनाव के माहौल में, विपक्ष के दबाव में भर्ती आने के चांसेस ज़्यादा हो जाएंगे। सरकार जितना पंप अप रहेगी, जितना उस पर प्रेशर पड़ेगा, उतनी ही भर्ती आपके पास है। जितना सरकार ढीली होगी, जितना कम प्रेशर उस पर पड़ेगा, भर्ती आपसे उतनी ही दूर होती जाएगी, ये याद रखिएगा। और एक बड़ी खबर कि टेट पेपर लीक करवाने वाले गाजीपुर के शिक्षा माफिया महेंद्र कुशवाहा जी की चार दशमलव आठ जीरो की करोड़ वाली जो संपत्ति है उसको कुर्क किया जा रहा है। दूसरी बहुत बड़ी कार्रवाई वो महेंद्र कुशवाहा पर हुई है कि उनकी संपत्ति, क्योंकि आपको पता है कि गुंडा एक्ट जो है उसके तहत कार्रवाई की जाने वाली है, ये योगी जी का बयान था, उसी के अंतर्गत ये कार्रवाई हुई है और उनको पकड़ने के बाद उनकी जो संपत्ति है वो जब्त की जा रही है। बहुत बड़ी खबर है। देखिए, मैं फिर से इस बात को रिपीट करूंगा, जितना गवर्नमेंट पे प्रेशर पड़ेगा, जितने विपक्षी पार्टी प्रेशर डालेंगी, जितना आप लोगों की तरफ से प्रेशर रहेगा, जितना ये मुद्दा हाईलाइटेड रहेगा, सरकार उतनी ही जल्दी हर चीज़ को करना चाहेगी ताकि जल्द से जल्द करा के उससे वो छुटकारा पा ले। तो जितना प्रेशर उतना ही चीज़ें आपके करीब होंगी, तो टेट भी जल्दी होगा और सुपर टेट की भी चांसेस बढ़ेंगे। सुपर टेट कब हो सकता है, कैसे हो सकता है, क्यों हो सकता है, इसकी वीडियो आपको कल मिलने वाली है। क्या पॉसिबिलिटी अब बची है सुपर टेट की, बहुत प्यार से डिस्कस किया है, आप देखिएगा, सिर्फ 10 मिनट की वीडियो में पूरा मुद्दा समझ में आ जाएगा। तो फिलहाल बहुत बड़ी खबर, सचिव हो चुके हैं SUSPEND और माफिया महेंद्र कुशवाहा की संपत्ति हो रही है कुर्क। बहुत बड़ी खबर है। इसी तरीके से सभी खबरों से आप तक पहुंचाता रहूंगा, कोई चीज़ आपसे दूर नहीं रहने वाली। सभी खबरों के लिए जुड़ते रहिए चैनल से, अपना प्यार देते रहिए, लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा और तैयारी ऑन रखिएगा, ऑफ मत रखिएगा।